दोस्तों, अगर आप चाहते हैं ऑनलाइन पैसा कमाना और उस पैसे को स्मार्टली इन्वेस्ट करना तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं sovereign gold bond के बारे में कि sovereign gold bond क्या होता है, क्या इसके एडवांटेज हैं, क्या इसकी लिमिटेशन है, क्या ये फिजिकल गोल्ड से बेहतर है और बेहतर है तो क्यों बेहतर है और आप इसे ऑनलाइन कैसे परचेज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में यही सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले ये समझते हैं कि sovereign gold bond होता क्या है। तो sovereign gold bond जो है वो बेसिकली एक गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है जो कि आरबीआई के द्वारा यानी कि रिजर्व बैंक के द्वारा इशू किया जाता है on behalf of government of India. तो अब क्योंकि इसे रिजर्व बैंक खुद इशू कर रहा है तो सेफ्टी और सिक्योरिटी को लेकर तो कोई भी कंसर्न नहीं है, ये सबसे ज्यादा सेफ और सिक्योर है। और सबसे बड़ी बात, इसको सब्स्टिट्यूट माना जाता है फिजिकल गोल्ड का। तो यहां पर अब ये सबसे बड़ी बात है कि जो फिजिकल गोल्ड है उसका सब्स्टिट्यूट है sovereign gold bond. तो ऐसा इसे क्यों कहा गया है या फिर sovereign gold bond physical gold से ज्यादा बेहतर है? तो एक बार समझते हैं कि फिजिकल गोल्ड और sovereign gold bond में डिफरेंस क्या है। अब यहाँ पर एक चीज समझने की जरूरत है कि जब भी हम घरों में गोल्ड खरीदते हैं तो हमेशा ज्वेलरी की फॉर्म में खरीदते हैं और जब आप ज्वेलरी की फॉर्म में खरीदते हैं तो आपको गोल्ड की रेट के अलावा भी बहुत सारे चार्जेस देने पड़ते हैं। जैसे कि हम बात करें, अगर आप फिजिकल गोल्ड खरीद के ला रहे हैं ज्वेलरी की फॉर्म में तो आपको उस पर देना होता है मेकिंग चार्जेस, उसके बाद उस पर लगता है जीएसटी, और जो आप ज्वेलरी खरीद के लाते हैं उसमें कुछ होती है इंप्योरिटीज, और उसके बाद उस ज्वेलरी को स्टोर करने का एक रिस्क कि आपने घर में कहीं लॉकर में रखा है और चोर आ गए चोरी करके ले गए तो उसका रिस्क, और अगर आपने इसको कहीं बैंक में लॉकर में रखा है तो उस स्टोरेज की कॉस्ट, तो ये सब कॉस्ट आपको देनी पड़ेगी उसको स्टोर करने के लिए। इसके बाद अगर आपकी ज्वेलरी थोड़ी पुरानी हो जाती है तो हो सकता है आपको उसमें पॉलिश कराने की जरूरत पड़े तो उसकी पॉलिशिंग की कॉस्ट आएगी। और उसके बाद अगर सपोज करो कि पांच साल आपने कोई ज्वेलरी रखी और वो ट्रेंड में नहीं है तो आप क्या करेंगे, उस ज्वेलरी को वापस देंगे और उसके बाद उसकी जगह दूसरी नई डिजाइन की ज्वेलरी लेके आएंगे तो उसकी डिजाइन कॉस्ट भी आपको अलग से पड़ेगी और उस पर भी आपको मेकिंग चार्जेस और जीएसटी देना पड़ेगा। तो इतना सारा खर्चा आपका आ जाता है अगर आप फिजिकल गोल्ड बाय करते हैं। तो अब समझते हैं कि sovereign gold bond अगर आप बाय करते हैं तो आपको क्या क्या चार्जेस देने पड़ते हैं। तो सबसे बड़ी बात, आपको आपका जो भी गोल्ड आपने बाय किया है गोल्ड की रेट के अलावा ना तो डिजाइन और मेकिंग चार्जेस देने पड़ते हैं, ना ही इस पे कोई जीएसटी और एसटीटी लगता है। और जो प्योरिटी होती है वो बिल्कुल 24 कैरेट गोल्ड की होती है और यहाँ पर आपको कोई स्टोरेज का रिस्क नहीं है, कोई स्टोरेज कॉस्ट नहीं लगने वाली है, कोई पॉलिशिंग की कॉस्ट नहीं है और ना ही कोई डिजाइन चेंज की कॉस्ट है। क्योंकि आप sovereign gold bond खरीद रहे हैं तो यहाँ पर आपको ये सारे चार्जेस बिल्कुल भी नहीं देने पड़ते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो फिजिकल गोल्ड आप परचेस करते हैं उसमें और जो sovereign gold bond आप परचेस करते हैं उसमें कितना डिफरेंस है।
तो आप कुछ बेसिक डिटेल समझ लेते हैं sovereign gold bond के बारे में कि sovereign gold bond जो है वो इशू करती है RBI on behalf of government of India और अभी लेटेस्ट जो सीरीज गवर्नमेंट ने इश्यूज कर रही है उनका आपको डिटेल्स यहाँ पर दिख रही है और मैं लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। अभी जो ये इशू ओपन है वो 28 दिसंबर से जनवरी 1 2021 तक ओपन है, तो यहाँ पर आप जाके इसे अप्लाई कर सकते हैं और कैसे अप्लाई करना है वो वीडियो में आपको आगे पता लग जाएगा। दूसरी अगर हम बात करें कि जो इन्वेस्टमेंट है वो मिनिमम आप एक ग्राम गोल्ड से कर सकते हैं और मैक्सिमम जो लिमिट है वो फोर के जी गोल्ड है फॉर एन इंडिविजुअल्स, यानी कि एक पर्सन जो है वो चार किलो से ज्यादा एक फाइनेंशियल ईयर में गोल्ड नहीं खरीद सकता है। और उसके बाद बात करें जो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है, तो जो भी करंट प्राइस चल रही होती है गोल्ड की, उस करंट प्राइस पे आपको जो अलॉटमेंट है वो मिलता है। और यहाँ पर अगर आप ऑनलाइन खरीदते हैं तो आपको पचास रुपए पर ग्राम के हिसाब से डिस्काउंट भी मिलता है। तो ये होगी कुछ बेसिक डिटेल्स। अब बात कर लेते हैं एडवांटेज की कि अगर आप sovereign gold bond में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको क्या-क्या एडवांटेज मिलती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन छह एडवांटेज की जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि यहाँ पर कोई डिजाइन और मेकिंग चार्जेस नहीं लगते हैं, कोई भी आपको स्टोरेज की रिस्क और कॉस्ट नहीं लगती है, कोई जीएसटी एसटीटी नहीं देना पड़ता है, कोई पॉलिशिंग की कॉस्ट नहीं देनी है, कोई डिजाइन चेंज की कॉस्ट नहीं देनी है और प्योरिटी जो है वो आपको ट्वेंटी फोर कैरेट के बराबर मिलती है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि इसके अलावा आपको क्या मिलता है, तो इसके अलावा आपको मिल जाता है 2.5% का सिंपल इंटरेस्ट पर एनम। जो भी आप इनिशियल इन्वेस्टमेंट करते हैं उस पे आपको 2.5% का यानी 2.5% का सिंपल इंटरेस्ट मिलता है। ध्यान रखना यहाँ पर ये कंपाउंडिंग इंटरेस्ट नहीं है, सिंपल इंटरेस्ट है। 2.5% का सिंपल इंटरेस्ट मिलता है, जो कि इंटरेस्ट आपका क्रेडिट हो जाता है एवरी सिक्स मंथ्स में। और जो ये इंटरेस्ट होता है इस पे आपको टैक्स पे करना पड़ता है एज पर टैक्स स्लैब। जिस भी टैक्स स्लैब में आप आते हैं उसके हिसाब से आपको ये टैक्स पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि पांच हजार रुपए का आपने गोल्ड खरीदा है और गोल्ड अप्रिशिएट हो रहा है और उसकी वैल्यू छह हजार हो गई है दो साल बाद, तो आप छह हजार में बेचेंगे तो एक हजार रुपए का तो फायदा वो होगा। इसके अलावा ढाई परसेंट सिंपल इंटरेस्ट आपको पर एनम और मिलता जाएगा। आठवें एडवांटेज की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई भी कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं लगता है अगर आप पांच साल के बाद इसे बेचते हैं। यहाँ पर याद रखिएगा, यानी कि जो मैंने अभी आपको बताया कि अगर आप पांच साल के बाद इसे बेचते हैं, छठे साल में, सातवें साल में या फिर आठवें साल में जब इसकी मैच्योरिटी होती है तब आप बेचते हैं, तो आपको जो कैपिटल गेन्स है, यानी कि अगर आपने पांच हजार का गोल्ड खरीदा था और वो छह हजार हो गया तो ये जो हजार रुपए इस पे आपको टैक्स नहीं लगता है। तो टैक्स आपका किस पे लगता है? टैक्स आपका सिंपल जो इंटरेस्ट आता है, जो आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है उस पर लगता है केवल, बाकी आपको कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं लगता है। तो यहाँ पर आपको आफ्टर फाइव इयर्स आप इसे निकाल सकते हैं, छठे साल में, सातवें साल में, आठ से आठवें साल में। तो आपको एग्जिट ऑप्शन जो मिलता है वो आफ्टर फाइव इयर्स मिलता है। मैच्योरिटी जो है इसकी वो आठ साल की है। नौवां एडवांटेज यह है कि आप sovereign gold bond को डीमेट के फॉर्म में खरीद सकते हैं। आपको कहीं भी पेपर वर्क करने की या फिजिकली प्रेजेंस होने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली डीमेट फॉर्म में इसे ऑनलाइन खरीद सकते हैं, जो कि हम आगे के वीडियो में देखेंगे कि इसे कैसे खरीदा जाता है।
इसके बाद दसवां जो है वो नॉमिनेशन की फैसिलिटी अवेलेबल है जैसे बाकी स्कीम्स में होती है। और ग्यारहवां जो है आप इसे सेकेंडरी मार्केट में भी बेच सकते हैं। अगर आप चाहते हैं पांच साल से पहले भी बेचना तो ऐसा नहीं है कि पांच साल से पहले आप नहीं बेच सकते हैं। सेकेंडरी मार्केट यानी शेयर मार्केट में एनएसई बीएसई पे आप बेच सकते हैं। और इसके अलावा बेनिफिट और है कि आप जो भी SGB है यानी कि जो आपका sovereign gold bond है वो आपको एज ए कोलेटरल लोन के लिए भी यूज किया जा सकता है। तो यहां पर ये हो गई बारह एडवांटेज कि अगर आप sovereign gold bond में जाते हैं तो आपको ये बारह एडवांटेजेस मिलती हैं। लेकिन अगर आप gold ETF, gold mutual fund या फिर डिजिटल गोल्ड खरीदते हैं तो ये सारी की सारे फैसिलिटीज जो आपको यहाँ मिली है वो सारी की सारी नहीं मिलती है। इतनी सारी फीचर्स और इतने सारे एडवांटेजेस जो हैं वो आपको sovereign gold bond में ही मिलते हैं। तो यहाँ पर एक चीज और समझने की जरूरत है, जब भी कोई भी प्रोडक्ट होता है, चाहे वो sovereign gold bond हो, चाहे गोल्ड ईटीएफ हो, चाहे गोल्ड म्यूचुअल फंड हो या डिजिटल गोल्ड हो, इन सभी में कुछ ना कुछ कमियां भी होती हैं। तो आप जान लेते हैं कि लिमिटेशंस क्या है sovereign gold bond की। तो यहाँ पर पहला जो है वो फाइव ईयर का लॉक इन पीरियड है। और अगर देखा जाए तो क्योंकि आप इसे सेकेंडरी मार्केट में भी बेच सकते हैं क्योंकि एक्सचेंज पर ट्रेडेबल है, तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि फाइव ईयर का लॉक इन भी नहीं है। तो ये जो लॉक इन है ये एक तरीके से ना के बराबर है, क्योंकि आपको अगर पहले पैसे की जरूरत पड़ती है तो आप इसे सेकेंडरी मार्केट यानी कि एक्सचेंज में भी बेच के आप पहले भी निकल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर फिर एक कैच है कि अगर आप इसे पांच साल से पहले बेचते हैं तो आपको लग जाएगा कैपिटल गेन्स टैक्स। हमने क्या देखा था पहले कि अगर आप पांच साल के बाद बेचते हैं तो आपका जो कैपिटल गेन्स टैक्स है वो नहीं लगता है, लेकिन क्योंकि ये पांच साल का लॉक इन है इसलिए अगर आप बिफोर फाइव इयर्स आप सेकेंडरी मार्केट में बेच देते हैं तो आपको लगेगा कैपिटल गेन्स टैक्स। और इसमें दो तरह के टैक्स लग सकते हैं। अगर आपने लेस देन थ्री इयर्स यानी तीन साल से पहले पहले आपने बेच दिया तो आपको लगेगा short term capital gains tax. ये होगा आपके एज पर जो भी आपका टैक्स स्लैब में आप आते हैं उस टैक्स स्लैब के अकॉर्डिंग आपका जो है वो टैक्स लगेगा। अब दूसरा, अगर आप तीन साल से पांच साल के बीच में इसे बेचते हैं तो आपको लगेगा long term capital gains tax जो कि ट्वेंटी परसेंट प्लस सेस होता है। और यहां पर लेकिन एक अच्छी बात यह है कि इंडेक्सेशन का बेनिफिट मिल जाता है कैपिटल गेन्स के अंदर। तीसरा जो है यहाँ पर कि यहाँ पर कोई भी एसआईपी की ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। बहुत सारे लोग एसआईपी करते हैं, आज म्यूचुअल फंड में जितनी इन्वेस्टमेंट है ज्यादातर इन्वेस्टमेंट एसआईपी के थ्रू जाती है। तो यहाँ पर लेकिन sovereign gold bond के लिए कोई भी एसआईपी का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। इसके अलावा जो चौथी लिमिटेशन है वो है कि मैक्सिमम लिमिट जो इन्वेस्टमेंट की है वो इंडिविजुअल के लिए चार केजी ऑफ गोल्ड है एक फाइनेंशियल ईयर में। तो बेसिकली अगर मैं कहूं तो ये कोई लिमिटेशन नहीं है, इन्होंने अपर कैप लगाई है, लेकिन चार केजी ऑफ गोल्ड एक फाइनेंशियल ईयर में खरीदना एक नॉर्मल पर्सन के लिए पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पर मुझे कोई लिमिटेशन नजर नहीं आती है। तो ये तो हो गई बात लिमिटेशन की sovereign gold bond में। अब समझते हैं कि sovereign gold bond को कहां से आप बाय कर सकते हैं। तो ये आप किसी भी कॉमर्शियल बैंक से या फिर पोस्ट ऑफिस से या फिर SHCIL यानी कि stock holding corporation of India limited और स्टॉक एक्सचेंजेज या फिर उनके ऑथराइज एजेंट से आप इसे इजीली बाय कर सकते हैं। तो स्टॉक एक्सचेंज से बाय करना हो या फिर उनके ऑथराइज एजेंट से, तो मैं प्रेफर करता हूं हमेशा zerodha के साथ, जो कि इंडिया का नंबर वन डिस्काउंट ब्रोकर है। और यहाँ पे आप इजीली जाके sovereign gold bond परचेस कर सकते हैं, जो कि अब मैं आगे बताने वाला हूं कि लाइव कैसे परचेस करते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने अभी तक zerodha का डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट नहीं ओपन कराया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में है, जाइए और अभी zerodha का डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं। अब मैं चलिए आपको बताता हूं कि zerodha में किस तरह से आप sovereign gold bond को परचेस कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको ब्राउजर में जाना है और zerodha dot com slash gold ये टाइप करना है, या फिर आप गूगल में भी जाके सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से आपका आ जाएगा sovereign gold bond scheme. यहाँ पर आप देख सकते हैं गोल्ड के जो भी मार्केट रिटर्न्स होंगे उसके अलावा आपको मिलेगा फिक्स 2.5% का per year return on investment amount. जितना भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उस पर 2.5% पर ईयर सिंपल इंटरेस्ट मिलेगा, प्लस जो भी आपके गोल्ड की मार्केट प्राइस होगी, यानी कि अगर आपने आज पांच हजार रुपए का गोल्ड खरीदा है पर ग्राम, तो आपको फ्यूचर में अगर आपको छह हजार या सात हजार रुपए पर ग्राम मिलता है तो वो तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसके अलावा आपको 2.5% का रिटर्न और मिलेगा पर ईयर। यहाँ पर आप देखिए कि कैपिटल गेन्स टैक्स जो है वो रिडम्पशन करने पर आपको एग्जेम्प्टेड है, यानी कि आपको कोई भी कैपिटल गेन्स टैक्स यहां पर नहीं देना होगा अगर आप पांच साल के बाद इसे बेचते हैं तो। अब यहां पर सिंपली आपको करना क्या है कि अगर इसमें इन्वेस्ट करना है तो आपको यहां पर इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करना है। सेम वे में अगर आप मोबाइल के थ्रू करना चाहते हैं तो मोबाइल में भी आपको क्या करना है, आपके ब्राउजर पे जाना है और यहाँ पर भी देखिए सेम स्क्रीन आ रही है, जो से आप देख सकते हैं कि zerodha dot com slash gold type किया, यहाँ भी इन्वेस्ट नाउ का ऑप्शन है तो आप इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि zerodha के कॉइन का लॉगिन आ गया है। यहाँ पर आपको यूजर नेम और पासवर्ड डालना है। तो यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, जैसे आप यूजर नेम पासवर्ड अपना डालेंगे तो आप आगे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। तो मैं यहाँ मोबाइल पे आगे की एक्टिविटी आपको एक बार करके बताता हूँ। यहाँ पर मैंने लॉगिन कर दिया है। लॉगिन करने के बाद यहाँ जो स्क्रीन आ गई है, देखिए sovereign gold bond, यहाँ पर ऑफर क्लोज जो हो रहा है वो एक तारीख को हो रहा है, एक जनवरी 2021 को, और जो गोल्ड की प्राइस है वो है चार हजार नौ सौ पचास रुपए। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा इसको साइड में करता हूँ। यहाँ क्वांटिटी आपको कितनी करनी है वो आप यहाँ डाल सकते हैं। तो जैसे मैंने एक क्वांटिटी कर दी थी, यहाँ चार हजार नौ सौ पचास अपने आप हो गया है। अगर यहाँ पे क्वांटिटी आप बढ़ाएंगे तो उसी हिसाब से आपका जो अमाउंट है वो यहाँ पर बढ़ जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं कि चौवन हजार चार सौ पचास हो गया है। तो मैं इस क्वांटिटी में जैसे एक बाय करता हूं तो चार हजार नौ सौ पचास अब उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ प्लेस ऑर्डर जो है इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर प्लेस ऑर्डर किया तो यहाँ पर आपके पास आ रहा है confirm investment of one units in the sovereign gold bond scheme, और ये जो स्कीम का नंबर है ये आ गया है। यहाँ पर प्लेस ऑर्डर पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप ऑर्डर प्लेस करेंगे तो ये ऑर्डर देखिए यहाँ पर प्लेस्ड आ गया है और यहाँ पर एक क्वांटिटी के लिए ये चीजें प्लेस हो गई हैं। अगर आपको इसे एडिट करना है तो सिंपली आपको ये जो पेंसिल का आइकन दिख रहा है इस पे एडिट पे क्लिक करना है और आपको जो भी क्वांटिटी मॉडिफाई करनी है तो जैसे यहाँ पर अगर आप दो करते हैं तो देखिए ऑटोमेटिकली जो प्राइस है वो चेंज हो गई है और उसके बाद आपको यहाँ पर सेव पे क्लिक करना है। तो इस तरह से ऑर्डर प्लेस्ड पे दो क्वांटिटी आ गई है। अगर आपको इसे डिलीट करना है तो सिंपली आपको यहाँ पर डिलीट पे क्लिक करना है और डिलीट ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। तो जो आपका ऑर्डर है वो यहाँ से डिलीट हो गया है। मैं आपको ये एक्टिविटी जो है आपको यहाँ इस पे भी करके दिखा देता हूँ तो आपको थोड़ी सी क्लैरिटी हो जाएगी। यहाँ पर मैंने लॉगिन कर लिया है और जैसे आप लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर आपको देखिए कि स्क्रॉल डाउन जैसे आप करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा sovereign gold bond. तो यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर आपको मिल जाता है sovereign gold bond scheme और स्कीम कौन सी चल रही है वो यहाँ पर मिल जाएगी। ऑफर क्लोज कब हो रहा है उसकी डेट आ जाएगी और टाइम आ जाएगा और गोल्ड की जो प्राइस चल रही है वो किस प्राइस पे आपका बाय होगा वो यहाँ पर आ गई चार हजार नौ सौ पचास रुपए। यहाँ पर आपको जितनी भी क्वांटिटी बाय करनी है आप वो क्वांटिटी डाल दीजिए, एक क्वांटिटी, दो क्वांटिटी, तीन क्वांटिटी, जितनी क्वांटिटी आपको डालनी है उनको वहाँ क्वांटिटी डाल के आप प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर आपको लिखा हुआ है कि please ensure to maintain sufficient balance, units will be allotted to your demat account within ten working days, you will receive an email confirmation for the same. तो आपको जैसे आपने प्लेस ऑर्डर किया तो आपका ऑर्डर प्लेस हो गया है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जब ये ऑफर क्लोज होगा तब आपके उसके बाद आपके अकाउंट में जो है ये चार हजार नौ सौ पचास रुपए होने चाहिए, तभी ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो पाएगा, अदरवाइज ये ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा। एडिट करना है तो सिंपली इस पेंसिल के आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ पर क्वांटिटी चेंज करके इसे एडिट कर सकते हैं और यहाँ पर जाके सेव कर सकते हैं। तो आपका ऑर्डर जो है वो मॉडिफाइड क्वांटिटी के साथ में प्लेस हो जाएगा। अगर आपको इसे डिलीट करना है अगर आपको इसे डिलीट करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे डिलीट करना है और ये डिलीट ऑर्डर करके आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से आप जो भी ऑर्डर है वो प्लेस कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं। तो ये मैंने जैसे ऑर्डर प्लेस कर दिया है। तो इस तरह से आप zerodha के कॉइन के थ्रू sovereign gold bond में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा। आप डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट खोलने के साथ साथ आप ये भी देख सकते हैं कि sovereign gold bond आगे कब खुलने वाला है, तो सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।